आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, सो हमारा क्वेश्चन है when machine instruction are being executed by a computer, कि मशीन के इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट किया जाता है कंप्यूटर द्वारा, तो the instruction phase followed by the execution phase is referred as, तो उस एग्जीक्यूशन फेज को क्या बोलते हैं? चार ऑप्शन है, उसको क्या प्रोग्राम साइकिल बोलते हैं, sorry option number A, option B है हमारा मशीन इंस्ट्रक्शन बोलते हैं, या एग्जीक्यूशन साइकिल ही बोलते हैं, या मशीन साइकिल बोलते हैं। ठीक है, चार ऑप्शन है हमारे पास में। तो देख लेते हैं फटाफट से कि देखो कंप्यूटर के अंदर क्या होता है कि कंप्यूटर अपना डेटा जो है वो फैच करता है, पहले डेटा लेता है, फिर फैच करके उस डेटा को कंप्यूटर जो है वो डिकोड करेगा। ठीक है, उसको डिकोड करेगा और डिकोड करने के बाद में हमें क्या देगा, एग्जीक्यूट करके देगा, एग्जीक्यूट करेगा और एग्जीक्यूट करने के बाद में वो जो रिजल्ट आया है वो क्या हो जाएगा, वहां पे स्टोर हो जाएगा। ठीक है, और फिर आपको जब चाहे इसे आप फैच कर सकते हो। तो ये जो साइकिल होता है इसे हम लोग बोलते हैं इंस्ट्रक्शन साइकिल। ठीक है, इंस्ट्रक्शन साइकिल। अब आपके ऑप्शन के अंदर देखो हमारे पास में चार ऑप्शन है, प्रोग्राम साइकिल बोलते हैं क्या, मशीन इंस्ट्रक्शन बोलते हैं, एग्जीक्यूट एग्जीक्यूशन साइकिल बोलते हैं या मशीन साइकिल बोलते हैं। तो देखो आपको बी ऑप्शन यहाँ पे राइट लग रहा होगा कि मशीन इंस्ट्रक्शन बोलते हैं, बट बात यह है कि इंस्ट्रक्शन साइकिल जो होता है वो आ, मशीन साइकिल जो है उसका <clears throat> मशीन साइकिल इंस्ट्रक्शन साइकिल का ही पार्ट होता है। ठीक है, तो इंस्ट्रक्शन साइकिल जो होता है वो मशीन साइकिल का ही पार्ट होता है। तो ऑप्शन जो है वो डी सही होता, सी होगा। मशीन इंस्ट्रक्शन नाम से कुछ नहीं होता है, मशीन साइकिल जरूर होता है। हाँ, ये मशीन इंस्ट्रक्शन साइकिल होता तो हम लोग बी पे टिक कर देते, बट ये तो सिर्फ मशीन इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, तो हम किसको सही करेंगे, मशीन साइकिल, मतलब ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा यहाँ पे वो राइट आंसर है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।